दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पत्ता गोभी की नए तरीके की सब्जी की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती हैं और हेल्दी भी हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पत्ता गोभी या बंद गोभी की सब्जी बनाने के लिए मैंने एक छोटे साइज़ के पत्ता गोभी को धुलने के बाद बारीक बारीक काट लिया है। वजन में ये 300 ग्राम है। अब इसमें से एक मुट्ठी पत्ता गोभी हम अलग रख लेंगे, यानी 100 ग्राम के करीब। अब बाकी बचे पत्ता गोभी में हम डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर और 2 बड़े चम्मच बेसन। इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं तो हम इन्हें रख देंगे साइड में, जिससे सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो जाएं। अब एक कढ़ाई के अंदर 2 चम्मच तेल गरम करेंगे। इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच जीरा और 1/4 चम्मच हींग। जीरा चटक गया है तो हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे। एक छोटे साइज के प्याज को मैंने बारीक बारीक काट लिया है। इन्हें हम थोड़ी देर भूनेंगे। प्याज हल्का ट्रांसलूसेंट हो गया है तो हम इसके अंदर डाल देंगे आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इनको भी हम 1 से 2 मिनट तक भून लेंगे, जिससे लहसुन और अदरक का कच्चा फ्लेवर निकल जाए और प्याज भी थोड़ा और हल्का ब्राउन हो जाए। 2 मिनट भुनने के बाद ये देखिए प्याज हल्का ब्राउन हो गया है। अब हम इसके अंदर टमाटर डाल देंगे। एक टमाटर को मैंने चॉप करके लिया है, बारीक बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। और इसके साथ ही हम डाल देंगे 1 छोटा चम्मच नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और ध्यान रखिएगा, पत्ता गोभी और बेसन का जो मिश्रण हमने बनाया है उसमें भी हमने नमक डाला है। अब हम इसके अंदर डालेंगे 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी। मसाले डालने के बाद हम इन्हें थोड़ी देर और भून लेंगे, जिससे प्याज, टमाटर और मसाले अच्छे से पक जाएं। 2 से 3 मिनट भुनने के बाद हम इसके अंदर पत्ता गोभी डाल देंगे, जो हमने अलग करके रखा था। इनको मसालों के साथ मिक्स करेंगे और अब हम इसके अंदर डालेंगे पानी। तो मैं 1.5 गिलास पानी डाल रही हूँ। मिला लेंगे इन्हें अच्छे से और गैस धीमी करके इन्हें पकने देंगे। इधर ये देखिए बंद गोभी के पत्ते सॉफ्ट हो गए हैं, लेकिन अभी ये थोड़े ड्राई ड्राई से लग रहे हैं। तो इसके अंदर 2 से 3 चम्मच हम पानी डालेंगे और इन्हें एक बार और मिक्स कर लेंगे। पानी मिक्स करने के बाद ये देखिए ये मिश्रण थोड़ा इस तरह का हो गया है। अब एक छोटी थाली या छोटी प्लेट ले लीजिए, इनको ऑयल से ग्रीस कर लीजिए। इसके अंदर ये मिश्रण डाल दीजिए।
इनको चम्मच से इस तरह से दबाते हुए सेट कर लीजिए। देखिए इस तरह से इधर ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब हम इसके ऊपर ये दूध वाली जाली रख देते हैं और इसके ऊपर ये पत्ता गोभी वाला प्लेट रख देते हैं। अब इसे कवर कर देते हैं और ढककर 5 मिनट तक स्टीम कर लेंगे। 5 मिनट बाद ये देखिए ये अच्छे से स्टीम हो गया है। तो हम इस प्लेट को निकालकर ठंडा कर लेंगे और ये जाली वाला बर्तन हटा देंगे। इधर पत्ता गोभी भी अच्छे से गल गए हैं तो हम इसके अंदर आधा गिलास पानी और डाल रहे हैं और एक बार इन्हें और ढककर पकने देते हैं। 5 मिनट के लिए मैंने इस प्लेट को फ्रिज में रख दिया था। ये अच्छे से ठंडा हो गया है तो हम इनके पीसेस कट कर लेंगे। कोई ज़रूरी नहीं है कि इन्हें सब्जियों के साथ स्टीम करें, इन्हें अलग से भी स्टीम करके ले सकते हैं, बट सब्जियों के साथ स्टीम करने से सब्जी जल्दी बन जाती है। इस तरह से हम इनके चौकोर चौकोर पीसेस कट कर लेंगे। सभी पीसेस को निकाल कर अलग कर लेंगे। इधर ग्रेवी में उबाल आ गई है तो हम इसके अंदर ये पीसेस डाल देंगे। ग्रेवी अभी पतली लग रही है, लेकिन सब्जी थोड़ी ठंडी होने के बाद ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है। अब हम इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी डालेंगे। इसकी जगह धनिया के पत्ते भी डाल सकते हैं और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और इन्हें ढककर 2 मिनट तक और पका लेंगे। 2 मिनट बाद चलिए हम इन्हें गर्मा गर्म सर्व करके दिखाते हैं। तो लीजिए तैयार है पत्ता गोभी की ये स्वादिष्ट सब्जी। इन्हें रोटी, पराठे, चावल या किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। फ्रेंड्स, रेसिपी ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।